नवश्कार दोस्तों अंबाला प्रेंग नेूज में आपका स्वागत है हरियाना में इन दिनों करोणा के मामले बेहत जाधा तेजी के साथ बढ़ रहे हैं और बात सिरफ अगर हम हरियाना या फिर अपके अंबाला की करें तो अंबाला is पिछले कई दिनों से अगर हम करोना के मामलों की आवरेज निकालें तो हर दिन 140 के करीब मामले सामने आ रहे हैं वहीं करोना की वज़े से होने वाली मोतों की अगर बात करें तो अप्रैल महीने में शायद ही कोई ऐसा दिन गया होगा जिस दिन किसी ना किसी ने करोना की वज़े से जान नहीं गवाई वहीं अगर देश की बात करें तो देश के कहीं राज्यों में करोना की वज़े से ऐसे हालाद बने हैं कि वहाँ पर लोकडाउन की चर्चाएं चलने लगी है नाइट कर्फ्यू लगा दिये गए हैं वहीं वैक्सिनेशन को लेकर भी सरकारें पूरा जोर दे रही है और हरियाना में वैक्सिनेशन की क्या कुछ स्थिती है करोना वैक्सिन का कितना स्टोक है हरियाना में कोविड को लेकर सरकार कितनी गंभीर है ये पूरी चर्चा ये सवाल आज हम इसलिए उठा रहे हैं क्योंकि देश के दस राज्ये ऐसे सामने आए हैं जिनोंने साफतोर पर कह दिया है कि उनके पास वैक्सिन का सिरफ तीन या चार दिन का स्टोक बाकी है हरियाना करोना के मामलों को लेकर वैक्सिन को लेकर कहां खड़ा है इस पूरे मामले पर चर्चा के लिए सीधे तोर पर हमारे साथ हरियाना के ग्रे एवन स्वास्थे मंत्री अनिलवीच साहब जुड़ रहे हैं और उनसे हम सीधा पूछेंगे कि आखिर किस तरह की हालात ह हरियाना में है क्या कुछ सरकार की तैयारियां है तो अनिलवीच हमारे साथ सीधे जुड़ चुके हैं तो मैं आप से हरियाना में वैक्सिनेशन को लेकर क्या कुछ स्थीती है क्या कुछ को लेकर स्थीती है हरियाना में वैक्सिन की कमी नहीं है हम 21 लोगों को लगा चुके और हमारा टार्गेट है कि एपरिल के महिने में हम 35 लाख लोगों को वेक्षिन लगा दें कुल 45 साल से उपर आयू के लोगों की संख्या साथ लाख के करीब बनती है तो बाकियों को हम अगले महिने लगा दें करोना की दूसरी लहर बेज़ा तेजी से बढ़ रही है दोशी किसे मानते हैं क्या करण मानते हैं दूसरी लहर की इस तरह से बढ़ने का इसमें जो दूसरी लहर है मुक्यता लोगों का इसके प्रतिश जो गंभीरता दिखानी चाहिए वो नहीं दिखा रहे हैं और जो इतियात बर्षनी चाहिए जो क्रोना प्रोटोकॉल है उसको जो अमल में लाना चाहिए वो नहीं कर रहे हैं इसलिए हम लोगों से बार बार आगरे कर रहे हैं कि आप खुद के शासन से खुद के प्रयास से आप इन न्यमों का प्छलन करें नहीं तो फिर हमें सक्ती करने पढ़ेगी और हमें सक्ति करने के अदे श्थेने पढ़े गए तो क्या इस सक्ती के माइने लॉड डाउन निकाले जाएं सबी उपायों पर विचार किया जाएगा क्योंकि हमें हर हलत में इसे बिमारी से लड़ना है अभी हमने लॉक्डॉन के बारे में कुछ सोचा नहीं है लेकिन अगर अवश्यक्ता पड़ेगी तो विचार करेंगे बहुत धन्यवाद अनिलविज साहब आपका और ये हरियाना के ग्रेमंत्री अनिलविज थे जो हमारे साथ सीधे तोर पर अमबाला अपने निवास से जुड़ रहे थे और उन्होंने बताया है कि हरियाना में किस तरह से वैक्षिनेशन जारी है और लोकडॉन को लेकर भी उ मादेश जारी करने पड़ेंगे लेकिन जब हमने अनिलविज से पूछा कि क्या इस सकती के माई ने लोकडाउन है तो उन्होंने साफ़तोर पर कह दिया है कि अभी ऐसा कोई विचार नहीं है लेकिन अगर जोरुत पड़ी तो उस पर भी विचार किया जा सकता है करोना को लेकर आप लोगों की क्या कुछ राये हैं उस पर भी हमें कमेंट में जरूर बताईएगा अपडेट लगातार आपको देते रहेंगे जुड़े रही है हमारे साथ कि अ कि